खार्गे जी, अरंधावा जी, दोतासरा जी, जूली जी, सचिन पाइलट जी, जीतु पट्वारी जी, उमंग सिंगार जी, इदिग्विजय सिंग जी, कमलेश्वर पतेल जी, सीपी जोशी जी, गिर्जा व्यास जी, रगुबीर मीना जी, अर्जुन भबानिया जी, ताराचन भगोरा जी, स्टेज पे वरिश नेता, हमारे कार्य करता, भाईयों और भेनों, प्रेस के हमारे मित्रों, आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत, नमस्कार, थोड़ा प्रोग्राम लेट चल रहा है, आपको यहां थोड़ा ठेहरना पड़ा, इसके लिए मैं आप से माफी मांगता हूँ, एक साल पहले कन्या कुमारी से कश्मीर तक हम भारत जोड़ो यात्रा पे चले, राजिस्तान से निकले, चार हजार किलो मिटर सबुद्नर से हिमाले तेक चले, और रास्ते में, हजारों लोगों से, मेरी डाइरेक्ट बात चीत हुई, यवाँ से, बुजूर्गों से, किसानों से, शायद, उस साल, मैंने हिंदुस्तान में, सबसे ज़ादा लोगों से बात की, शायद मैं ही वो व्यक्ती हूँ, जिसने सबसे ज़ादा लोगों से बात की, आठ घंटे, मिनिट के बाद, मिनिट के बाद, मिनिट के बाद, मिनिट, कोई नया आता था अपनी बात रखके चला जाता था किसानों ने अपनी बात रखी और हमने अपने मैनिफेस्टों में उनके लिए एक करांतिकारी काम किया है पहली बार हिंदुस्तान में लीगल गैरंटी किसानों की MSP के लिए दिया है मतलब कानून बनाया है कि उनको लीगल MSP मिलनी जाहिए जो किसान दिल्ली के ओर चल रहे हैं जिनको सणकों पे रोका जा रहा है उनकी मांग हमने पूरी कर दी है अपने मैनिफेस्टों में जाती जनगर्ना की मैंने बहुत बात की है थोड़ा साज कहना चाहता हूँ देश में 50% पिछड़े वर्ट के लोग है 8% आदिवासी भाई भेन है 15% दलित है और तक्रीबन 15% माइनोरिटी है सब मिलाकर तक्रीबन 90% हिंदुस्तान की अबादी या दलित आदिवासी पिछड़ा माइनोरिटी उसमें आप 5% और गरीब जेनरल कास के लोगों को मिला दीजिए यह हिंदुस्तान की अबादी मगर अगर हम हिंदुस्तान की संस्ताओं को देखे हिंदुस्तान के बजट को देखे हिंदुस्तान के धन को देखे तो इन लोगों की भागीदारी नहीं है, कहीं भी नहीं है, मैं आपसे पूछता हूँ, आदिवासी पर गहें आप, राष्ट्रपती आदिवासी हैं, हैंगे ना, ठीक है, राम मंदिर का इनागुरेशन हुआ, आपको टीवी पर उनका चेहरा दिखा, क्यों नहीं, ये, फिर से बोलो क्यों नहीं, क्योंकि वो आदिवासी हैं, हिंदुस्तान की राष्ट्रपती हैं, मगर उनको सीधा मेसेज दिया गिया, कि राम मंदिर के इनागुरेशन में, आप राष्ट्रपती हो, कुछ भी हो, आप आदिवासी हैं, आप अंदर नहीं आ सकती हैं, सोच वहाँ से शुरू होती है, आपने टीवी देखा, राम मंदिर के इनागुरेशन में, आपने किसी गरीब को देखा, किसान, मजदूर, था, कौन था, अंबानी था, अदानी था, बॉलिवुड के पूरी लाइन अप थी, सारे के सारे थे, उद्योग पती, अरब पती थे, मगर राम मंदिर के इनागुरेशन में, एक गरीब नहीं था, एक किसान नहीं था, एक बेरोज़गार युवा नहीं था, एक विकलांग नहीं था, कोई नहीं था, दो हिंदुस्तान बने हुएं, एक पाँच परसेंट वाला, और दूसरा, बाकी लोगों का, और किसी भी एरिया में आप देखो, कहीं भी देखो, आपको पिछड़े दलेत आदिवासी नहीं दिखने वाले, हिंदुस्तान की सबसे बड़ी 200 कमपनियों की लिस्ट निका लो, उनके मालिकों के नाम पढ़ो, एक आदिवासी नहीं मिलेगा आपको, मैंने चेक किया है, मैंने लिस्ट निका लिये सबकी, इनकी सीनियर मैनेजमेंट की लिस्ट निका लिये, अदानी जी आपकी जमीन लेते हैं, आपका जल चीनते हैं, जंगल चीनते हैं, मगर उनकी कमपनिय में, सीनियर लेवल पे आपको एक आदिवासी नहीं मिलेगा, एक दलित नहीं मिलेगा, एक पिछड़ा नहीं मिलेगा, और हिंदुस्तान की सबसे बड़ी 200 कंपनियों में नहीं मिलेगा मीडिया में देखो खारगे जी कह रहे हैं सिर्फ नरेंद्र मोधी दिखते हैं कारण है इनके मालेकों की लिस्ट निकालो इनके बड़े-बड़े रिपोर्टर्स की लिस्ट निकालो एक पिछड़ा नहीं मिलेगा एक दलित नहीं मिलेगा एक आदिवासी नहीं मिलेगा 90% हो आप हिंदुस्तान के 90% उसमें गरीब जेनरल कास भी जोड़ दो 5% और ले लो, और जोड़ दो मीडिया में आपका कोई नहीं बड़ी कंपनियों में आपका कोई नहीं हिंदुस्तान के बजट को 90 लोग चलाते हैं आये सबसर हैं राजिस्तान में भी वो ही है यहाँ पे राजिस्तान की जरकार को 60-70 लोग चलाते हैं उनकी लिस्ट निकालो दिल्ली वाली में निकाली है उत्तर प्रदेश की निकाली है राजिस्तान की नहीं निकाली है निकाल दूँगा आपको एक आदिवासी नहीं मिलेगा 90 बे से तीन पिछड़े वर्क के लोग है तीन दले थे एक आदिवासी अगर हिंदुस्तान की सरकार 100 रुपए खर्च करती है बजट में तो आदिवासी अपसर जिनकी अबादी 8% है वो 100 रुपए में से 10 पैसे का निन्ने लेता है तो आपकी भागीदारी कहीं है ही नहीं तो फिर मैंने अपने आपसे सवाल पूचा भई ये कंपनियों में नहीं है ये मीडिया में नहीं है ये प्राइवेट हस्पतालों में नहीं है ये प्राइवेट स्कूल यूनिवर्सिटी कॉलिजेज में नहीं है ये सरकार में नहीं है तो हैं कहां फिर मैंने मन्रेका की लिस निकाली उसमें आदिवासी, पिछड़े, दले सब भरे हुए कॉंट्राक लेवर की लिस निकाली मज़़ूरों की लिस निकाली उसमें भरे हुए 90 परसेंट का काम हिंदुस्तान में मजदूरी करने का है पाँच परसेंट का काम देश की हर संस्ता को कंट्रोल करने का है कहीं भी देख लीजी आप तो ये हिंदुस्तान की प्रगती का सबसे बड़ा सवाल है प्रगती करनी है तो ये कहते हासिक काम करना होगा जैसे जब चोट लगती है डॉक्टर आपसे कहता है X-ray करो कहता है ना कहता है वैसे ही मैं कह रहा हूं हिंदुस्तान के गरीबों को चोट लगरी है गलेतों को आदिवासियों को पिछडों को गरीब जनरल कास को चोट लग रही है एक्सरे करा दो और मैं तो कह रहा हूँ एक्सरे के बाद मैं MRR भी कराऊंगा कितना पैसा किसके हातों में है कौन से संस्ता किसके कंट्रोल में है मीडिया में कितने लोग आदिवासी दलित पिछडे बड़ी-बड़ी कंपनियों में कितने आदिवासी दलित पिछडे प्राइवेट स्कूल कॉल्जी ये सारा का सारा निकाल दूँगा में और फिर आपको अपनी सक्षी सक्ती समझ आईगी आज आपको बात नहीं समझ आ रही आप सोच रहे हो कि आप में शक्ती नहीं है दस में से नौ लोग आप हो और आपके सब रास्ते बंद कर दिये पहले आर्मी में जाते थे अगनीवीर कर दिया पहले पब्लिक सेक्टर हो तुआ करता था पूरा का पूरा प्राइवेटाईज कर दिया पहले पब्लिक सरकारी कॉलेजिस सरकारी स्कूल होते थे अच्छे चलते थे पूरे गुवरे बंद कर दिये पहले सरकारी हस्पताल होते थे बंद कर दिये तो जहां जब भी आपके जेब से पैसा निकलता वो इपांच परसेंट के जिम में जाता है पेट्रोल का पैसा भरते हो पांच परसेंट के जिम में जाता है सलक पे टोल देते हो पांच परसेंट के जिम में जाता है फल करीते हो पांच परसेंट के जिम में जाता है आप जितनी GST देते हो अधानी देता है। आप टी-शर्ट खरीदो, 200 रुपए की टी-शर्ट खरीदो, 300 रुपए की टी-शर्ट खरीदो, वो खरीदे, जितनी आप देते हो उतनी वो देता है। अधानी बात भहिया, कैसे हमें इस देश में ठगा जा रहा है। भारत चोड़ो यात्रा में सबसे बड़ा मुद्दा बेरोजगारी थे। यह वह आते थे, मैं पूछता था, क्या करते हो। राहूल जी बी-टेक हूँ, एंबी-ए किया, मेडिसन पड़ी, कंप्यूटर प्रोग्रामर हूँ, क्या करते हो, कुछ ने। रोजगार नहीं है। दिल्ली रेलवे स्टेशन में एक युवा कुली का काम कर रहा था, मेरे पास आता है, राउजी मैं तो एंजिनियर हूँ। सिविल एंजिनियरिंग किये मैंने, पांच-दस लाग रुपे मैंने प्राइवेट इंस्टिटूशन को दिये, अब मैं कुली का काम कर रहा हूँ, नरेंद्र मोधी जी कहते हैं, पकोड़े बेचो, और सबसे ज़रूरी मुद्दा है देश के सामने, तो आज, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, कि हिंदुस्तान के युवाओं के लिए, आदिवासी, युवाओं के लिए, पिछड़े वर्द, दलित, गरीब, जेनरल कास के युवाओं के लिए, कॉंग्रेस पार्टी, क्या करने जा रही है, सबसे पहला कदम, हमने गिंती किये हिंदुस्तान में 30 लाक सरकारी वेकंसी हैं, 30 लाक, मोधी जी इनको भरवाते नहीं है बीजेपी इनको भरती नहीं है सरकार में आने के एकदम बाद हमारा पहला काम होगा कि 90% को 30 लाख सरकारी नौकरियां हम दे देंगे दूसरा एतिहासिक काम हम बनरेगा प्रोग्राम लाई थे रोजगार का अधिकार लाकों लोगों को फाइदा हुआ अधिकार दिया हमने वैसे ही हम हिंदुस्तान के युवाओं को सब युवाओं को अप्रेंटिशिप का अधिकार देने जा रहे हैं और ये अधिकार हर ग्रैजुएट हर डिप्लोमा होल्डर को मिलेगा अधिकार क्या है कि कॉलेज उनिवर्सिटी डिप्लोमा के एक दम बात एक साल के लिए हर ग्रैजुएट को प्राइवेट कमपनी में सरकारी आफिस में एक साल की अप्रेंटिशिप दी जाएगी और एक लाक रुपे उसे एक साल में दिया जाएगा और यह हर ग्रैजुएट के लिए किया जा रहा है यह जो लाकों लोग कह रहे है कि हम बेरोजगार है कॉलेज के एक दम बात अगले दिन इनको अप्रेंटिश अप्रेंटिशिप मिल जाएगी और यह अधिकार होगा यह आसी ऐसी नहीं होगा कि भई हमें देना है तो देंगे नहीं देना तो नहीं देंगे यह मन्रेगा जैसा अधिकार होगा कानूनी अधिकार अप्रेंटिशिप का आपको दे रहे हैं इस से देश में करोड़ों युवाओं को फाइदा होगा ट्रेनिंग मिलेगी और पहला साल का एक प्रकार से पहले साल का रोजगार मिलेगा भारत जुड़े यात्रा में बहुत सारे युवा आए कहते हैं राहूल जी हमने एक्जाम के त्यारी की हम गरीब हैं तीन-चार महीने हमने मतलब रात दिन कर दिये एक कर दिये एक्जाम के दिन पता लगता है पाँच परसेंट वालों के टेलेफोन पे पेपर लिग हम इमादनारी से काम करते हैं और जिनके पास धन है पेपर चुडा लेते हैं और फिर उसके बाद हमें कहा जाता है कि देखिए पेपर लिग हो गया तो आपको अग नौकरी नहीं मिलेगे पुलीस की भरती में होता है पटवारी सब भरतियों में होता है तो हम एक नया कानून लाएंगे पेपर लिग के खिलाफ एक कानून जिसमें हम एक्जैम दिलवाने का तरीका स्टेंडरडाइज कर देंगे कि एक्जैम होगा तो यह जो आउट्सोर्सिंग होती है प्राइवेट कंपनिये को पकड़ा दिया जाता है यह आउट्सोर्सिंग नहीं होगी एक्जैम सरकारी संस्ता करेगी और इस प्रकार से करेगी और अगर इस प्रकार से नहीं किया और अगर पेपर लीक हो गया तो फिर कानूनी कारवाई ऐसी होगी कि दूसरी बार नहीं होने वाला है चौथी चीज युवाव के लिए बहुत सारे युवाव उबर ओला डिलिवरी का काम करते हैं इसको अंग्रेजी में गिग वर्कर्स कहते हैं और राजिस्तान में हमने इनके लिए कानून मनाया था इनकी रक्षा के लिए इनकी पेंशन के लिए इनकी सोशल सिक्यूरिटी के लिए जो कानून हमने राजिस्तान में बनाया था वो ही कानून हम पूरे हिंदुस्तान में लागू करने जा रहे हैं कि जो ड्राइवर का काम करता है सिक्यूरिटी गार्ड का काम करता है उबर का काम, ओला का काम ये पीट्सा डिलिवरी जो होती है ये जो सब युबा हैं इनकी रक्षा हो इनका एक प्रकार से पेंशन हो सोशल सिक्यूरिटी हो और इनको एक दिन में सड़क पे ना करा जा सके तो इसके लिए हम एक हिंदुस्तान में एक कानून बना रहे हैं और पांच में चीज ये भी एतिहास एक चीज नरेंदर मोदी जी ने स्टार्ट अप इंडिया किया स्टैंड अप इंडिया किया मेक इन इंडिया किया कोई फरक नहीं पड़ा वो सारा का सारा दो तीन अरब पती उठा के ले गए नरेंदर मोदी जी की मार्केटिंग जरूर कर दी टीवी पे उनका चेहरा जरूर दिखा दिया मगर जो युवा हैं उनको ना स्टार्ट अप मिला ना मेक इन इंडिया मिला तो हमने पाँच हजार करोड रुपए स्टार्ट अप्स के लिए एक फंड बनाया है और हर डिस्ट्रिक्ट में ये फंड रहेगा दस करोड रुपए स्टार्ट अप्स के लिए गरीबों के लिए ये फंड दिया जाएगा तो गरीब हुआ है बेरोजगार हुआ है ये अगर छोटा सा बिजनस शुरू करना चाहते हैं काम करना चाहते हैं तो ये स्टार्ट अप फंड उनकी मदद के लिए किया जा रहा है तो ये पाँच अतिहासिक काम है युवाओं के लिए भरती बरोसा 30 लाख वेकंसीज भरना पहली नौकरी पक्की अपरेंटिशिप वाला कानून पेपर लीक से मुक्ती पेपर लीक वाला कानून गिग वर्कर्स के लिए सोशल सिक्योरिटी और युवा रोशनी 5000 करोड रुपै डिस्ट्रिक्ट्स में स्टार्टप्स के लिए तो ये हम आपके लिए करने जा रहे हैं अंत मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि आपकी आदिवासियों की जल जंगल और जमीन की लड़ाई हमारी लड़ाई है आपके साथ हम खड़े हैं हम पेसा कानून लाए जमीन अधिकरन कानून लाए और जो भी हम आपके लिए कर सकेंगे शिक्षा के लिए स्वास्त के लिए जल्व, जमीन, जंगल के लिए हम आपके लिए करेंगे दिल से करेंगे बहुत बहुत धन्यवाद, जेहिन